हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि Solar कंपनियां हमारे साथ कितना फ्रॉड करती हैं और कैसे फ्रॉड करती हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप solar पैनल परचेस करने की सोच रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। Solar पैनल से रिलेटेड दोस्तों हमने ऑलरेडी बहुत सारा भी वीडियो बना रखा है, आप प्लेलिस्ट पर क्लिक करके जो भी वीडियो आपको पसंद आए वो आप ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि Solar company हमारे साथ या फिर अपने किसी भी कस्टमर के साथ किन किन तरह का दोस्तों फ्रॉड करती हैं। और दोस्तों इसके अलावा दोस्तों आपको solar पैनल परचेस करने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार आपने देखा भी होगा और नोटिस भी किया होगा कि जो solar पैनल है उसके कलर जो हैं वो कभी-कभी चेंज होते रहते हैं। जैसा दोस्तों हमारा ही solar पैनल है लुमिनस 105 वाट का solar पैनल, तो उसमें दोस्तों कुछ सेल ऐसे हैं जो कि डार्क ब्लू में नजर आते हैं और कुछ सेल ऐसे हैं जो कि दोस्तों वो फिरोजी कलर में नजर आते हैं। तो हमारे एक ही solar पैनल में दोस्तों दो कलर के सेल नजर आते हैं। तो हालांकि दोस्तों हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमें कमेंट भी किया था हमारे वीडियो पे कि आपका जो solar पैनल है पहले ब्लू दिखता था, अभी वो ब्लैक में दिख रहा है, कभी फिरोजी में क्यों दिख रहा है। तो इसके बारे में हम आप डिटेल में जानेंगे। देखिए दोस्तों, हमारा जो solar पैनल है उसमें कई तरह के सेल लगे हुए होते हैं। मतलब कि दोस्तों Solar कंपनियां जो हैं वो कई कई Solar कंपनियां जो हैं वो बेकार की क्वालिटी का जो सेल है उसका इस्तेमाल करती हैं। जो हालांकि दोस्तों उसका परफॉर्मेंस जो है वो शुरू के एक साल में एकदम सही होता है, लेकिन दोस्तों एक साल जैसे ही या फिर छः महीने बाद उसका परफॉर्मेंस जो है वो धीरे धीरे डाउन होने लगता है, उसकी इफिशियंसी जो है वो कम होने लगती है। तो इसका बहुत बड़ा कारण है दोस्तों कि देखिए हमारा जो solar पैनल में जो सेल लगे हुए होते हैं वो कई तरह के होते हैं। एक होता है A grade, B grade, C grade और D grade. उसको दोस्तों ग्रेड बाई ग्रेड इसका नाम दिया गया है। A grade का जो सेल होता है वो सबसे बेस्ट होता है, b grade का जो सेल होता है थोड़ा सा उससे दोस्तों अलग होता है, C grade का जो सेल होता है वो घटिया होता है और D grade का तो आप पूछिए ही मत दोस्तों, वो एकदम से घटिया होता है, उसको आप देखते ही पहचान जाओगे कि एकदम घटिया क्वालिटी का सेल है। तो दोस्तों कई सारी कंपनी क्या होती हैं, Solar company अपने एक solar पैनल में कुछ A grade का सेल का इस्तेमाल करती हैं और कुछ जो है वो b grade का सेल का इस्तेमाल करती हैं। जैसा दोस्तों हमारे लुमिनस solar पैनल के साथ ही हुआ है। आप यहाँ पर दोस्तों ध्यान पे से देख पा रहे हो कि हमारे जो कुछ सेल हैं यहाँ पर ब्लू कलर के नज़र आ रहे होंगे और कुछ सेल जो हैं वो आपको फिरोजी कलर के नज़र आ रहे होंगे। और दोस्तों इसका पहचानना जो है वो काफ़ी सिंपल है। अगर दोस्तों आपको A grade cell और b grade cell में आपको पहचानना है कि कौन सा सेल लगा हुआ है तो आपके लिए मैं आपको बता दूं कि देखिए दोस्तों, सपोज अगर आपको A grade का सेल पहचानने हैं तो देखिए सेल जो होता है वो एकदम क्लीन दिखता है, उसमें कोई डाउट वाली कुछ भी नहीं होती है। मतलब कि दोस्तों उसमें कोई डिफेक्ट नहीं नज़र आएगा, कोई भी आपको जो लाइनिंग है उसके अंदर जितनी कनेक्शन हुए होते हैं, वायरिंग हुए होते हैं, वो एकदम क्लीन आपको नज़र आएगा।
और दोस्तों b grade का जो सेल होता है उसमें दोस्तों आधा ब्लू और आधा फिरोजी कलर का आपको नज़र आएगा। मतलब कि दोस्तों वो b grade का सेल जो होता है वो आधा ही काम करता है, आधा नहीं काम करता है। तो इसमें दोस्तों आपके स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा, आपको पहचानना कितना ज़्यादा सिंपल है। और C grade का जो पैनल होता है वो देखिएगा दोस्तों, वो कहीं पर आपको लाल नज़र आएगा, कहीं पर ब्लू नज़र आएगा, कहीं पर आपको फिरोजी कलर का नज़र आएगा। तो ये होता है C grade. बाकी दोस्तों D grade की बात करें जो कि सबसे घटिया क्वालिटी का होता है, वो आप देखिएगा दोस्तों solar पैनल में कहीं सा भी कहीं ना कोई कोई ना कोई दोस्तों डिफेक्ट हो जाता है। हालांकि दोस्तों D grade का बहुत ही कम इस्तेमाल होता है, जो कि कंपनी जो एकदम जो solar पैनल बनाते वक्त कुछ गलती हो जाता है और वो उसको रिजेक्ट कर देती हैं और वो दोस्तों कूड़े के भाव में कहीं कबाड़ी वाले को बेच देते हैं, तो वही दोस्तों D grade की solar पैनल आ जाती है। यहाँ पर दोस्तों कई कंपनियां क्या करती हैं, C grade का जो सेल होते हैं उसका भी इस्तेमाल कर देती हैं। तो दोस्तों आप बहुत ही आसानी से समझ पाओगे C grade cell. अभी आप जो अपने solar पैनल को धूप में एक घंटा रख देते हो तो उसका जो कलर है वो एकदम चेंज होने लगेगा। जब भी दोस्तों आप solar पैनल परचेस करने जाओगे तो शुरू में क्या होगा दोस्तों, ये आपको एकदम अच्छी कलर में नज़र आएगी, जो कि इसका लगेगा कि एकदम A grade cell का इस्तेमाल हुआ है। लेकिन दोस्तों जैसे ही आप उसको धूप में रखते हो, आधा से एक घंटा अगर आप आधा से एक घंटा अगर आप उसको इस्तेमाल करते हो तो उसकी जो क्वालिटी है वो आपको पता चलने लगेगी कि ये कौन सी ग्रेड का सेल इस्तेमाल हुआ है। हालांकि दोस्तों कुछ कंपनियां ऐसी होती हैं जो कि दोस्तों उनका जो सेल होता है वो छः महीने बाद, एक साल बाद उनका जो सेल का जो है असलियत पता चलता है। जैसे हमारे लुमिनस Solar में ही हुआ कि हमें शुरू में लगा था कि A grade का सेल लगा हुआ है, लेकिन लेकिन दोस्तों आप एक साल बाद जब हम इस solar पैनल को देख रहे हैं तो इसमें हमें पता चल रहा है कि b grade का भी सेल का इस्तेमाल हुआ है। तो आप इस चीज़ को बहुत ही ध्यान से देखिए और कंपनी की वेबसाइट पे जाके आप ज़रूर पढ़िए कि उसमें A grade का सेल इस्तेमाल हुआ है या फिर दोस्तों b grade का सेल का इस्तेमाल हुआ है। देखिए दोस्तों A grade और b grade बहुत ज़्यादा मायने रखता है। हमारा जो solar पैनल है दोस्तों स्टार्टिंग में वो चार एम्पियर आउटपुट सप्लाई देता था, जबकि दोस्तों वो 105 वाट का है और दोस्तों उस पर लिखा हुआ है मैक्सिमम वो 5.88 एम्पियर आउटपुट देगा, लेकिन दोस्तों वो हमें चार एम्पियर आउटपुट सप्लाई दे रहा था। और अभी दोस्तों हम बात करें अपने solar पैनल के बारे में तो मात्र तीन एम्पियर ही आउटपुट देता है, क्योंकि दोस्तों उसमें b grade का भी सेल का इस्तेमाल किया गया है। तो ठीक है दोस्तों, आगे से आप चौकन्ने हो जाइए। अगर दोस्तों आपने यहाँ तक वीडियो देखा होगा तो आपको क्लियर सब कुछ समझ में आ गया होगा। जब भी आप solar पैनल परचेस कीजिए आप उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए और उसका ज़रूर चेक कीजिए कि क्या वो A grade cell का इस्तेमाल हुआ है या फिर दोस्तों b grade cell का इस्तेमाल हुआ है। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी दोस्तों आपके मन में कोई सवाल है तो आप मुझे बिल्कुल कमेंट करना मत भूलें। ये वीडियो अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें।